Question No.3 start करते हैं Figure is already given If AB is parallel to CD हमें हर point ठागत हैं यहां पर पहले से बता दिया गया है कि AB और CD parallel है यानि AB और CD parallel होने का मतलब है इन दोनों लाइन के बीच का यह space है न वो हमेशा equal है चाहे वो यहां से यहां का distance हो यहां की यहां का distance हो क्या ही मतलब होता है Next है EF is perpendicular to CD तो बिलकुँ साफ दिख रहे है हमें EF यह जो है न यह CD के ऊपर एक perpendicular है 90 degree का angle create करता है You see that and GED equals 126 degree GED कौन सा angle है देखें G से start होते है Where is G? This point is actually G GED यानि यह पूरा angle This whole angle is given to be 126 degree Next कहता है find angle AGE GEF and FGE आप जो जो angle find out करने है mark कर लेते हैं हमें find करने है AGE A यहां है G यहां है E यहां है यानि हमें एक तो angle यह वाला find out करने है इससे angle number 1 कहरेते हैं Next है हमें find करना है angle GEF G E F इसका भी नाम रख देते हैं इससे angle 2 कहरेते हैं चिक्के? Next है FGE F G E यानि यह वाला भी angle हमें find out करना है Right तो बहुत easy है तीनो angles निकालना Actually easy है बहुत सारी चीज़े आपको वैसी पता चल जाएगी Figure देखने से ही चलिए start करते हैं तो question कहते हैं कि सबसे पहले start करने में इस given से लिक देते हैं चल्दी-चल्दी क्या-क्या चीज़े given है जो-जो options given है उन्हें हम shortcut में mention कर देते हैं सबसे पहली चीज़ यह given है कि AB और CD parallel है यह mention कर दीज़े AB is parallel to CD यह given है न तभी हम parallel से related सारी theorem लगा सकते हैं यह नहीं given होता तो फिर हम parallel वाली theorem नहीं लगा सकते थे याद रखेगा यह statement E, F और CD एक दूसरे कर परपैंडिकुलर है यह भी mention कर देते हैं क्या E, F परपैंडिकुलर to CD एक 3rd point और mention है कि एक angle given है which is angle G, E, D equals 126 degree का अब क्या कर देते हैं हमें यह 3 angles find out करने हैं और 2 find में कर देते हैं mention कि हमें कौन कौन से angle find out करने हैं angle है 1, 2, 3 to find angle 1, angle 2 and angle 3 ठीक है अब start करके solution card solution में देखें सबसे पहले जो angle हमें given है 126 degree का इस ही angle को अगर आप ध्यां से देखें यह angle कुछ इस तरह से बना हुए जिसमें इतना हिस्सा 90 degree का पहले से है और यह पूरा angle है 126 degree का यह पूरा angle 126 है इतना angle 90 degree है तो क्या हम पता कर से हैं इतना angle कितना बचेगा 126 minus 90 तो यह तो हो जाएगा 126 minus 90 कैसे अभी हम mention करते हैं कौन सा angle है? angle 2 angle 2 equal 126 minus 90 degree ठीक है? अब angle 2 की value calculate कर लेते है 126 minus 90 कितना होगा? 6 36 degree का होगा तो हमें मिल चुका यह वाला angle 36 degree का होगा अब एक और चीज़ देखते हैं हमें पैलल वाला पार्ट भी गिवन था अब देखें जब अब अब और सीडी पैललल है तो अगर हम इस पर्पैंडिकुलर को यह मान के चले कि पर्पैंडिकुलर एक तरह का ट्रांस्टोर्जर लाइन की तरह काम कर देखें तो यह वाला angle अगर 90 है तो क्या यह angle 90 degree होगा? तो यह angle भी 90 degree होगा क्योंकि निकाला हमने यह angle 90 degree? क्योंकि यहाँ पर बनती है एक triangle जिसमें हमें यह angle पता है कितने डिगरी का यह angle? अभी हमने calculate किया 36 degree का आपको यह angle पता है 90 degree है तो क्यों 3rd angle हमने निकाल सकते हैं? जब किसी triangle के हमें 2 angles पता हो तो 3rd angle निकालने के लिए क्या करना होगा? angles का प्रॉपर्टी लगानी होगी तो उसका बचलब है 2nd part के लिए हम यह mention करेंगे angle 2 plus angle 3 angle 2 plus angle 3 plus 90 degree equals 180 Q है यह 90 degree का? Q 180 है क्योंकि हमने यह अप्लाई की है angle sum property मैं इसे shortcut में AS के लिख रही है you should mention it properly तो हमने यह angle sum property अप्लाई की तो हमने यह angle sum property अप्लाई की तो यह भी लिख देते है कि 90 degree हमने कहां से obtain किया यह angle हमारा 90 degree है तो यहाँ पर mention करते angle GFE angle GFE will be 90 degree because it is alternate angle किसका alternate angle है यह? यह वाला angle इसका alternate है यानि FED का angle FED तो आपने यह भी बता दिया कि 90 degree का आपने क्यों mention किया फिर 2, 3 और 90 का sum 180 degree हुआ और यह कहां पर है यह आपने apply किया है in triangle आपकी triangle है EFG तो यह triangle है हमारी EFG इस triangle में हमारे 2 angles हमें वह गया है so next will be angle 2 or 3 क्या-क्या है angle 2? angle 2 के value we already know that is 36 degree 36 plus angle 3 we don't even know yet 90 equals 180 degree तो यहां से हम angle 3 के value calculate करेंगे that will be 36 plus 90 यह हो गया आपका 126 degree plus angle 3 equals 180 hence angle 3 will be 180 minus 126 आप इने subtract कर लेंगे 54 degree आजाएगा तो यह थे आपके 3 angles angle 3 निकाल लिया हमने angle 2 निकाल लिया और इसको angle 90 का हमने prove कर दिया next रहेगे हमारे पस angle 1 की value calculate करना angle 1 के लिए क्या calculation हो सकती है तेखे angle 1 तो सीधा आप alternate angle से mention कर सकते है यह दो आपकी parallel lines हो गए कौनसी lines? AB and CD इन दो parallel line में अगर एक ऐसे transfer the line intersect करती है और यह पूरा angle is given to be 126 degree तो यह वाला angle भी 126 होगा तो आप mention कर सकते है angle 1 equals angle 126 126 के जिए कि आप नाम लिखिए AED तो angle है आपका angle AED क्यों? रीजन है आपका कि यह alternate angles है तो फिर angle 1 की भी value आ गई है 126 degree यह तीनों answers आप specifically mention कर दिए angle 1 आपने निकाल दिया यहाँ पर यहाँ पर angle 3 की calculation है और यह है आपका angle number 2 there you go with the answer